हेलो एवरीवन, मैं हूं amita और perfect recipe with amita में आप सबका स्वागत। आज हम arbi के साथ एकदम बढ़िया सी चटपटी सी टेस्टी सी रेसिपी बनाने वाले हैं, जिसे आप starter के तौर पर भी खा सकते हैं और खाने में साइड डिश के तौर पर भी यूज़ कर सकते हैं। हमने इसे बनाने में बहुत ही कम तेल का यूज़ किया है, तो इसमें टेस्ट के साथ साथ हेल्थ भी है। तो चलिए इस टेस्टी और हेल्दी रेसिपी को बनाना शुरू करें। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पे ली है ये arbi. ये आधा किलो arbi है। इसे हमें अच्छे से साफ़ पानी में तीन चार बार धो लेना है, क्योंकि ये ज़मीन के अंदर पाई जाने वाली सब्ज़ी है, तो इसमें ज़ाहिर सी बात है बहुत सारी मिट्टी लगी होती है। तो उस मिट्टी को हमें पूरी तरह से हटा देना है और अच्छे से धोने के बाद हम इसे कुकर में पकाएंगे। तो इसे पकाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है ये छोटा वाला कुकर। इसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है और इस पानी में हम डालेंगे ये कुकर वाली प्लेट और इसके बाद हम इसके ऊपर रख देंगे ये धुली हुई arbi का बाउल। मैंने इसमें धुली हुई arbi रख दी है। इसके अंदर हमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, जो पानी डालना है वो कुकर में डालना है। अब मैंने कुकर का ढक्कन लगा दिया है। मैंने ये छोटा वाला सब्ज़ी का कुकर लिया है, तो मैं तीन सीटी से पकाऊंगी। अगर आप बड़े कुकर में इसे पका रहे हो तो दो सीटी काफ़ी है। ये कुकर की सीटियाँ बहुत जल्दी जल्दी हो जाती है, तो तीन सीटियाँ करनी पड़ जाती है। तो तीन सीटी के बाद ये अच्छे से पक जाएंगी। तीन सीटी होने के बाद जब तक कुकर का प्रेशर नहीं चला जाता हमें वेट करना है और जब प्रेशर चला जाएगा तो हम इसे खोल लेंगे। अब तीन सीटी हो चुकी है और कुकर का प्रेशर भी अब जा चुका है। अब मैं इसे आपको खोल कर बताती हूँ। देखिए ये कितने अच्छे से पकी है। हमने इसमें पकाते वक्त अंदर पानी नहीं डाला था, तो ये एकदम सूखी सूखी सी पकी है। इसे छीलने में हमें अब आसानी होगी। देखिए इसका छिलका भी कितनी इजीली उतर रहा है। इसी तरह से हमें सारी arbi छील लेनी है। जैसे हम आलू छीलते हैं, बस सेम उसी तरह से इसका छिलका उतर जाएगा। अब हम इन सारी अरबियों को छील लेते हैं। इसे छीलने के बाद हमें इसके पीसेस करने पड़ेंगे, क्योंकि ये साइज़ में बड़ी है तो मैं इसके तीन पीस करूँगी। अगर आपको छोटी मिल जाती है तो बहुत बढ़िया है। अब इन सारी अरबियों के मैं पीसेस कर लेती हूँ।
अब मैंने यहाँ पे ली है ये लाल मिर्च का पाउडर। ये कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर है, इससे रंग बहुत बढ़िया आता है। और हमें ज़रूरत है काले नमक की। ये है काला नमक, बस दो ही चीज़ों की हमें ज़रूरत है। अब हम एक अरबी का पीस हाथ पे ले लेंगे और इस तरह से प्रेस करते हुए हमें इसे गोल शेप दे देना है। बस रफली हमें इसे प्रेस करना है और गोल शेप दे देना है। एकदम बढ़िया सा फाइन सा कटलेट की तरह गोल शेप इसे नहीं आ पाएगा। देखिए कितनी आसानी से ये हम प्रेस करके इसे शेप दे सकते हैं। और सारे पीसेस को शेप देने के बाद हम इस पे छिड़केंगे ये काला नमक। काला नमक से इसमें स्वाद बहुत बढ़िया आता है। इस तरह से हर एक पीस के ऊपर हम नमक छिड़क देंगे ताकि हर एक पीस को नमक का स्वाद अच्छे से लग जाए। अगर आपके पास काला नमक नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप साधारण सा जो सी सॉल्ट हम खाते हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ ये कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। सेम नमक की तरह ही लाल मिर्च का पाउडर भी हमें छिड़कना है और हर एक पीस को इसका टेस्ट आए इसी तरह से हम इसे फैला लेंगे। एक साइड से नमक और मिर्च छिड़कने के बाद हम इसे पलट देंगे और सेम इसी प्रकार से दूसरी तरफ भी हमें नमक और मिर्च लगा लेना है। देखिए, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक का यूज़ करें, इसके लिए ऐसा कुछ स्पेसिफिक मेजरमेंट नहीं है। इसके बाद हमें गैस पे एक तवे को चढ़ा देना है। जैसे ही तवा गर्म होता है हम इस पे डालेंगे थोड़ा सा ऑयल। आप जो भी कुकिंग ऑयल यूज़ करते हो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और एक एक करके इस अरबी के पीसेस को हमें तवे पे फैला देना है। बहुत ही कम तेल में हम इसे फ्राई करेंगे। इसे फ्राई करते वक्त हमने गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम पे रखा है। इसे तेज़ आंच पे बिल्कुल भी ना पकाएं, क्योंकि हमने इसके ऊपर जो मिर्च पाउडर डाली है, अगर आप आंच को तेज़ रखेंगे तो ये तुरंत जलने लग जाएंगी। इसलिए लो टू मीडियम फ्लेम पे हमें इसे एक साइड से पका लेना है। इसके बाद इसे पलट कर दूसरी साइड से भी गोल्डन रंग आने तक हम पका लेंगे। इसे फ्राई करते वक्त इस तरह से स्पैटुला के साथ आप हल्का हल्का इसे प्रेस करते रहे ताकि इसकी सतह पूरी तरह से क्रिस्पी बन जाए। देखिए, बिल्कुल इसी तरह से हमें इसे प्रेस करते हुए पकाना है। हमने तेल बहुत ही कम यूज़ किया है। आप देख सकते हैं इसे अब दोनों तरफ से गोल्डन रंग आ चुका है।
इसे मैं अब प्लेट पे निकाल रही हूँ। है ना एकदम आसान रेसिपी। अरबी पहले से ही पकी हुई थी तो तवे पे इसे फ्राई करने में लगे हैं सिर्फ पाँच मिनट। पाँच मिनट में दोनों तरफ से गोल्डन हो चुकी है और एकदम कुरकुरी भी बन चुकी है। आज की ये अरबी की फटाफट से बन जाने वाली टेस्टी और हेल्दी रेसिपी आपको कैसी लगी ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और हाँ, अब तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम फिर मिलेंगे ऐसी ही एक perfect recipe के साथ। तब तक आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए, अच्छा अच्छा खाना बनाते रहिए, खाते रहिए और खिलाते रहिए।